नमस्कार, Nirala Construction के एक और नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, इस चैनल पे मैं आप लोग के लिए घर बनाने से संबंधित वीडियो लाते रहता हूँ। तो आज भी एक वीडियो लेकर आया हूँ, घर बनाने से संबंधित ही है। आज के इस वीडियो में मैं आपको घर का मेन गेट या फिर बोले तो compound wall का गेट के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। आपको एक डिज़ाइन दिखाऊंगा, किस तरीका के इसमें मेटल का उपयोग किया गया उसके बारे में बताऊंगा। और ऐसा अगर आप गेट लगवाना चाहते हैं तो फिर क्या सावधानी बरतना चाहिए उसके बारे में बात करेंगे, और कितना रुपया खर्च हुआ उसके बारे में सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। तो अगर आप भी अपने घर के गेट लगाने वाले हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। चलिए बात करते हैं इस गेट का साइज़ का। तो इस गेट का साइज़ 12 फीट बाई साढ़े छः फीट का रखा गया है। हालांकि कुछ ऊपर में डिज़ाइन वगैरह के कारण साढ़े सात फीट तक इसका हाइट पहुंच गया है। दोस्तों, अगर आप गेट की चौड़ाई, मेन गेट की चौड़ाई 12 फीट के आसपास रखते हैं तो आसानी के साथ आपका फोर व्हीलर या फिर ट्रक वगैरह भी आप चाहेंगे तो आसानी के साथ अंदर ले जा सकते हैं। तो ये जो साइज़ है ये compound wall के लिए परफेक्ट माना जा सकता है। चलिए बात कर लेते हैं कि किस तरह का मेटल का उपयोग करते हुए इस गेट को बनाया गया है। तो मुख्यतः इस गेट को तो पाइप से ही बनाया गया है, लेकिन साइज़ का यहाँ पे डिफरेंट है। आप देखिए कि जो इस गेट का पाइप का फ्रेम है उसे आप ध्यान से देखिए, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ नीचे और ऊपर दोनों तरफ से। आ, इसका साइज़ की बात किया जाए तो ये डेढ़ इंची बाई डेढ़ इंची का जो पाइप आता है उससे बनाया गया है, होलो पाइप से। मतलब ये पाइप जो है वो खोखला रहता है, खोखला पाइप से इसे बनाया गया है। आप देख लीजिए फ्रेम को। और इसका जो आप देख लीजिए जो क्लैंप है वो रेडीमेड क्लैंप लगाया गया है। अगर आप रेडीमेड क्लैंप लगवाते हैं तो आपका जो गेट है वो फ्री चलता है और जो झुकने का जो समस्या आती थी पहले वो इसमें नहीं आता है। तो देखिए इसके ऊपर भी कुछ इस टाइप से डिज़ाइन बनाया गया है। हालांकि मैं आपको फुल लुक भी दिखाऊंगा। तो जैसा कि आप गेट को देख रहे होंगे कि इसमें कास्ट आयरन का भी उपयोग किया गया है और बीच में जो आप देख रहे हैं जो इसका हैंडल है वो भी दोस्तों रेडीमेड वाला ही है और रेडीमेड वाला हैंडल से इस गेट का जो लुक है वो भी दोस्तों बढ़ जाता है थोड़ा। और बात किया जाए इस पाइप का, तो इस पाइप का साइज दो इंची बाई एक इंची वाला है। आप देख सकते हैं खोखला पाइप ये है। आपको ये दो तीन क्वालिटी में मिलता है। आप जाएं तो ज़्यादा गेज वाला पाइप लगाने के लिए बोलें, क्योंकि ज़्यादा मोटा पाइप रहेगा तो वो जल्दी सड़ता और गलता नहीं है, जिससे वो टिकाऊ होता है। तो चलिए अब देख लेते हैं कि किस तरीके का यहाँ पे मेटल का उपयोग किया गया है। तो ये जो आप देख रहे हैं जो ऊपर में डिज़ाइन लगाया हुआ है या फिर जो बीच में डिज़ाइन लगाया गया है गोल्ड कलर का, वो आपका कास्ट आयरन का लगाया गया है। ये भी कास्ट आयरन है और ये बीच में देख रहे हैं ये भी कास्ट आयरन है और ये, ये भी कास्ट आयरन ही आपका लगाया गया है। कास्ट आयरन का डिज़ाइन ये बनाया हुआ आता है, अपने हिसाब से अपने मर्जी से आप चूज़ कर सकते हैं। इसमें बहुत सारा वैरायटी और बहुत सारा डिज़ाइन आता है।
तो देख लीजिए इस टाइप से इसका जो हैंडल वगैरह है वो भी दोस्तों रेडीमेड ही लगाया गया है। तो चलिए दूसरे डिज़ाइन की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो ये जो दोनों आप डिज़ाइन देख रहे हैं ये कंटिन्यू ऊपर से लेके नीचे तक चला है। इसे हम लोग सीट बेल बोलते हैं और इसे लगा देने से जो गेट का लुक है वो भी देख रहे हैं कि इन्हेंस हो गया है। तो इस तरीक़ा से पाइप का इस्तेमाल करते हुए इस गेट को बनाया गया है। अगर आप भी अपने लिए एक गेट का तलाश में हैं तो आप इस गेट के डिज़ाइन को देखिए, इससे मिलता जुलता जो डिज़ाइन है उसे बना सकते हैं। हालांकि ऊपर में देखेंगे यहाँ पे तो आपको कुछ खाली जगह मिलता है एक अच्छा कॉम्बिनेशन बनाने के लिए। उसके बाद फिर आपको कास्ट आयरन का डिज़ाइन देखने को मिलता है। बीच में आप देख लीजिए कुछ अलग तरीके का यहाँ पे लुक दिया गया है।
तो अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि अगर आप अपने compound wall में इस तरीका का गेट बनवाना चाहते हैं, इस तरह का गेट बनवाना चाहते हैं, पाइप वाला गेट, तो आपको कितना रुपया तक खर्च होगा। तो मैं आपको बता दूं कि इस टाइप का गेट है वो प्रति केजी के हिसाब से बनाया जाता है। बात किया जाए इस गेट का वज़न का, तो इस गेट का वज़न 300 केजी है, मतलब तीन क्विंटल है और सत्तर रुपये के हिसाब से हमारे यहाँ रेट चल रहा है, मतलब इक्कीस हज़ार रुपये में ये गेट मिला है। और बात किया जाए तो जाम वगैरह जो भी करने का खर्चा होता है वो दोस्तों आपको खुद से करना पड़ता है। सिर्फ गेट का कीमत इक्कीस हज़ार रुपया लगा है। तो उम्मीद है दोस्तों आपको इस गेट से जुड़ी हुई हर तरह की जानकारी मिल गई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो डेली घर बनाने से संबंधित वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।